नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं पाटलिपुत्र की पॉलिटिक्स, मैं हूं परवीन शेख। बिहार में शराबबंदी को लेकर JDU और आरजेडी एक दूसरे से भिड़ गए हैं। बिहार में जहरीली शराब से हो रही मौतों और अवैध शराब की तस्करी पर आरजेडी ने JDU का नया नामकरण किया है। फुल फॉर्म JDU, Jahan Daru Unlimited. दरअसल आरजेडी ने आज सुबह सुबह ट्वीट कर JDU को जहरीली शराब से होने वाली मौतों का जिम्मेदार बताया। फिर JDU ने भी नामकरण किया और पार्टी नेताओं ने तीखी प्रतिक्रिया दी। तीखा पलटवार करते हुए JDU के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार ने आरजेडी का मतलब बताया, राष्ट्रीय जहरीला दल। लेकिन JDU को दारू अनलिमिटेड कहे जाने पर बवाल मचा है। नीरज कुमार ने कहा, छोड़ेंगे तो छोड़ेंगे नहीं। याद है ना, नीतीश कुमार पर जब अपमानजनक शब्द का प्रयोग लालू प्रसाद यादव ने किया था तो मैंने कैदी नंबर 3351 निकाला था। आरजेडी मतलब राष्ट्रीय जहरीला दल है। ये वो दल है जिसने समाज में जहर घोला है, जाति का, धर्म का, भ्रष्टाचार और वंशवाद का, परिवारवाद का और सैलरी घोटाले का जहर घोला है। इस बीच बिहार की सियासत में अभी-अभी एंट्री करने वाले पीके भी चौतरफा दबाव में हैं। हताश के बोझ तले दबे पीके ने अपने उम्मीदवारों को बदलना शुरू कर दिया है। तो कैसे बिहार में शराब पॉलिटिक्स से मचा है बवाल, क्यों प्रशांत किशोर हुए हताश, इसी पर चर्चा के लिए स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
शराबबंदी और शराब से होने वाली मौतों पर बिहार में एक नया जंग जो है वो छिड़ चुकी है।
देखिए, नॉनसेंस पॉलिटिक्स है, इन लोगों के पास और कोई काम नहीं है, इसलिए इस नॉनसेंस को तो बाद में डील करेंगे, लेकिन बिहार में कई सारे लोगों के अंदर आस जगाने वाले पीके की बात पहले कर लेते हैं।
जी,
वो एक साजिश का शिकार हो गए, उनको समझ में नहीं आया है ना, उनको समझ में नहीं आ रहा है कि भाई भाषण देना, दूसरे के लिए स्ट्रेटजी बनाना, वो काम बड़ा आसान होता है, लेकिन जब आप खुद युद्ध क्षेत्र में उतरते हैं और दुश्मनों से लड़ना जब पड़ता है, तब वहां पे आपको अकलमंदी के साथ-साथ वीरता भी आनी चाहिए। लीडर और स्ट्रेटजिस्ट में क्या फर्क है, ये जब तक पीके समझेंगे नहीं तब तक वो संभलेंगे नहीं। अभी तो पहला ही टेस्ट था। मैंने कई सारे ऐसे लोगों से बातचीत की जो पीके के साथ सिंपैथी रखते हैं, उनकी पार्टी से जुड़े हुए हैं। वो कह रहे हैं कि बड़ा हताश, बड़ा, मैंने तो ये नहीं सोचा था कि इस तरह का आदमी निकलेगा पीके।
बहुत जल्दी हार मान ली उन्होंने।
हार नहीं मान ली, उनको समझ ही भी नहीं आया कि उनके साथ खेल हो गया। अब ये जो बेलागंज में उम्मीदवार को जो बदला गया, उनके पैरों के नीचे से जमीन खिसका ली गई और उनको पता ही नहीं चला। पहले एक बात समझिए, लीडर वो होता है जो फैसला सोच समझ के करता है और अगर फैसला उसने कर लिया तो फिर उसको सही साबित करने के लिए एड़ी चोटी एक कर देता है और अपने आप को सही साबित कर पाता है। तब लोग कहते हैं कि ये है आदमी। अब हर दस मिनट के बाद जो आदमी डिसीजन चेंज करे उसका कोई भरोसा नहीं कि अभी आज डिसीजन ले रहा है कल बदल देगा, आज डिसीजन लिया परसों बदल देगा। जो अपने ही स्टैंड के ऊपर खड़ा नहीं हो पाता है उसको आप लीडर मानेंगे?
बिल्कुल नहीं। पॉलिटिक्स में पहला उसूल होता है एक मजबूत स्टैंड लेना।
अब ये अपनी ही इतने बड़े स्ट्रेटजी आपसे पहला ही दाव जो है वो गलत पड़ जा रहा है। इसका मतलब है कि आपने जो यात्राएं की, भाषण अच्छा दिया, लोगों में उम्मीद जगाई, लेकिन जहां लड़ाई होना है ये ठीक वैसे ही स्टूडेंट की तरह कि जो साल भर बड़ा मेहनत करता है और एग्जाम के समय ही बौरा जाता है, है ना, तो वो गड़बड़ करेगा ही। क्या हुआ है, बेलागंज में उम्मीदवार खड़े हो रहे हैं आरजेडी के तरफ से सुरेंद्र यादव के बेटे, ठीक।
जी।
अब सुरेंद्र यादव ये सोच रहे कि कुछ ऐसे उम्मीदवार को खड़ा करे कि जो वोट बैंक काट ले, डिफिकल्ट होगा वो उनको चुनाव वहां पे। तो इन लोगों ने टिकट दिया प्रोफेसर साहब को और अमजद साहब ने विद्रोह कर दिया। तो कम से कम ये तो पता कर लेते कि भाई ये अमजद साहब जो विद्रोह कर रहे हैं, जो आपकी पार्टी के हैं, क्या अंदर अंदर मिले हुए तो नहीं है सुरेंद्र यादव से? भाई सुरेंद्र यादव गया के इलाके में कोई आज से राजनीति में तो नहीं है, बचपन से हम लोग इनकी कहानी सुन रहे हैं, ऐसा धाकदार लीडर है। तो यहां सर्वे से काम चलेगा?
और यही मिस्टेक इनसे हो गई। दूसरा मिस्टेक आपने अनाउंसमेंट कर दिया, आप ये कह रहे कि देखिए ये इलेक्शन कमीशन जो है वो सत्ता पक्ष के साथ काम करता है। भाई आप ज्ञानी पुरुष हैं, दुनिया के सबसे बड़े पॉलिटिकल स्ट्रेटजिस्ट हैं, कैसे आदमी को उम्मीदवार दे दिया कि जो चुनाव ही नहीं लड़ सकता? तो क्या बताया जाए, इसका इंपैक्ट क्या हुआ है? आप, आपको तो एक तो लड़ना नहीं था, जो मैं बार बार कहता हूं कि राजनीति में तो वही है, बंद मुट्ठी लाख की और खुल गई तो फिर खाक की। भाई आप देने चले गए ये, आप अगर हार गए चारों के चारों, आपको कौन वोट करेगा? आपकी तो कली खुल गई, सब स्ट्रेटजी खत्म। और इसके चांसेस ज्यादा नजर आ रहे हैं कि चारों सीट पीके जो है वो लूज करेंगे, क्योंकि एनवायरनमेंट इनके फेवर में नहीं है। लेकिन फिर भी अगर एनवायरनमेंट और सारी चीजें उनके फेवर में भी होती, अगर आप अपने फैसले पे अडिग होते, आपका, आपकी पार्टी में जो लोग आ रहे हैं वो क्या सोच रहे हैं, उनका क्या है आपके ऊपर एतबार? वो लीडर नहीं आपको मान रहा अभी भी, कोई महान लीडर मत समझिए अपने आप को। लोग जो पॉलिटिकल लोग दो चीजों की वजह से आपके पास आ रहे हैं, एक वो कि भाई वो कह रहा है कि भाई पैसे की कमी नहीं होगी, पैसा हम देंगे, काबिलियत तुम्हारे पास होनी चाहिए। तो फिर आरजेडी वाले भी आ रहे हैं, बीजेपी वाले भी आ रहे हैं, जेडीयू वाले, जो जो खुदरा सामान सब था सब जो है इकट्ठा हो गया।
सर लेकिन एक सवाल यह है कि इतनी लंबी पदयात्रा करने के बाद भी इतनी बड़ी चूक हो कैसे गई पीके से?
देखिए पदयात्रा अपनी जगह पे है, पदयात्रा अपनी जगह पे है।
जी।
आप बहुत वेद पढ़ते हैं, सब कुछ करते हैं, बैठा करके पूजा तो नहीं करवा सकते ना, पूजा की अलग ट्रेनिंग होती है। वो जो घर में पंडित जी आते हैं पूजा कराने के लिए, उनका अलग ट्रेनिंग है, उनको वेद पुराण का प्रकांड ज्ञान नहीं होने का आवश्यकता है, वो टेक्निकल काम है। तो election is a technical work. तो एक तो पैसे की वजह से लोग आपके पास आ रहे हैं, और दूसरा वो इसलिए आ रहे हैं क्योंकि उनको इस बात का एतबार है कि कोई भी गधा घोड़ा किसी को भी लड़ा देगा, ये पीके बहुत बड़ा स्ट्रेटजिशियन है, चुनाव जितवा देगा।
लीजिए,
मतलब जो पहले की जो इमेज है वो ज्यादा भारी है एक नेता के ऊपर।
वो दो, ये पिछले 24-48 घंटे में पीके की जो इमेज यहां थी वो इधर चली गई। क्यों? कि ये अपने डिसीजन पे खड़ा नहीं हो सकता। बाकी भाषण वगैरह तो सब अपनी जगह पे ठीक है, तेजस्वी को गाली दीजिए, बीजेपी को गाली दीजिए, जेडीयू को गाली दीजिए, ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम है। भाई प्रॉब्लम तो बच्चा बच्चा जान रहा है बिहार में क्या है। जो कोई भी यूपीएससी की तैयारी कर रहा है, बीपीएससी की तैयारी कर रहा है, पटना में पढ़ रहा है, उससे पूछोगे बिहार में क्या क्या प्रॉब्लम है, वो सारी बातें गिना देगा जो पीके कह रहा है। प्रॉब्लम <laughs> इज नॉट, माने प्रॉब्लम को जानना कोई बहुत महानता नहीं है। जो आदमी बिहार में रह रहा है उसको सबको मालूम है क्या प्रॉब्लम है। A leader is one who has solutions, जिसके पास समस्याओं को गिनाने के अलावा उसका सोल्यूशन भी हो। आपके पास सोल्यूशन नहीं है, आप हवाबाजी कर रहे हो कि मेरे पार्टी में आओ, पैसे की जरूरत नहीं पड़ेगी, हम किसी को भी जिता देंगे। और वही इमेज पे भट्टा पड़ा हुआ है और इसलिए पूरा का पूरा मायूसी छाया हुआ है। सारे लोग जो इनके साथ आ, आ गए, जो लोग इनके साथ थे, इनको लग रहा है कि ये तो बहुत बड़ी गलती हो गई, ये तो वैसा पटाखा निकला कि जिसमें सुतरी में तो आग लगा देने से करता है और बम जो है वो फटवे नहीं करता है, वो जो है फुस हो जाता है। तो पीके हो गए हैं फुस बम, वो बम जो है वो चलेगा नहीं। अब जब इस तरह के लोग काम नहीं करते हैं तो बाकी सारे लोग जो है अपने पुराने ढर्रे पे हैं, है ना।
जी बिल्कुल।
दारू है ना, Jahan Daru Unlimited JDU की निशानी है। तो भाई आप घोषणा कर दो, पीके ने तो हिम्मत दिखाई कि हम सरकार बनाएंगे, एक घंटे में दारू जो है आगे कर देंगे। आपके नेता इधर उधर से बोलते हैं, लेकिन आपको भी स्टैंड लेना चाहिए। परेशानी कहां हुई? ये डाइवर्जन है, ये दारू की कहानी जो है वो डाइवर्जन है। क्यों इस तरीके से नाम दिया गया है? ताकि मीडिया में अभी देखिए टीवी पे सब लोग वही चल रहा है,
बिल्कुल।
हम लोग भी वही डिस्कस कर रहे हैं कि दारू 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 राजनीति चल रही है पटना के अंदर में।
जी।
क्या छिपाने की कोशिश की जा रही है?
कि ताकि टेलीविजन चैनलों के ऊपर मीडिया में तेजस्वी यादव का वो बयान कि मुस्लिम भाइयों के ऊपर कोई आंख डालेगा तो उसकी ईंट से ईंट बजा देंगे। आपने तो हिंदुओं को धमकी दे दी, आपने तो हिंदुओं को धमकी दे दी। यही अररिया में दिवाली और छठ का पोस्टर लगा हुआ था, ये मुस्लिम मॉब उसको फाड़ रहा है। तेजस्वी यादव मुंह खोलेंगे, बोलेंगे कि छठ और दिवाली का पोस्टर जो फाड़ेगा उसकी ईंट से ईंट बजा देंगे? आपने बयान दिया, आपने ताकत दी, आपने हिम्मत दी उपद्रवियों को, तो वहां अररिया में बवाल मच गया। अब बवाल मचा है तो उसको क्या करना है? उसको जो है शांत करना है, मीडिया में ना आए,
डैमेज कंट्रोल की कोशिश।
डैमेज तो सारे लोगों को फोन कर करके बोला जा रहा है कि भाई वो वीडियो मत दिखाना, मामला खराब हो जाएगा, दंगा भड़क जाएगा। भाई भड़काऊ भाषण आप दोगे तो इसका विरोध तो हिंदू लोगों ने तो नहीं किया, लेकिन आपने उपद्रवियों का मन बढ़ा दिया। इसलिए किसी की हिम्मत है कि दिवाली और छठ का पोस्टर जो है वो होर्डिंग जो है वो ऊपर चढ़ के फाड़ दे? कुछ दिन पहले तक यही आरजेडी के लोग ये बहराइच के मामले को बता रहे थे ना, टीवी पे आकर के इनके प्रवक्ता जाकर के भाषण देते हैं कि एक मुसलमान के घर के ऊपर वो हरा झंडा क्यों गिराया, पहली गलती वही है इसलिए मार दिया, यही बोल रहे हैं ना हाँ, तो जो पोस्टर फाड़ा उसके साथ क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए?
जी।
आप एक घटना पे दूसरा रुख, दूसरे घटने में दूसरा रुख, तो ये तो चलेगा नहीं। और ये जो ईंट से ईंट बजाने वाली बात है ना, ये तेजस्वी यादव ने हिंदुओं को चैलेंज किया है, और जिसका रिपरकशन ये है कि भाई वहां पे चढ़ करके जो है दिवाली और छठ का जो है पोस्टर जो है वो उसको फाड़ा गया। और जेडीयू वाले जो है वो, वो तमाशबीन, वो कंफ्यूज्ड पार्टी है। भाई अभी तक वो गिरफ्तार हुआ क्या? कोई एक्शन हुआ क्या? नहीं हुआ। वहां कुछ बात हो गई होती तब, तब क्या होता? तो हिंदू चुपचाप सह लेता है, शांत रहता है, तो उसको हर कोई ना गुड़गुड़ाता है।
तो हर कोई आकर के कुछ भी बोल के चला जाता है। तो तेजस्वी यादव से ये गलती हो गई, वो आवेश में आकर के, तैश में आकर के उन्होंने बयान तो दे दिया, लेकिन अब इनको समझ में आ रहा है कि इसका इंपैक्ट जो है बहुत ही खराब पड़ने वाला है। ये जो है ये वीडियो बार बार घूमेगा, चुनाव के समय भी दिखाया जाएगा, और अभी इस मामले को कैसे शांत किया जाए तो तमाम मीडिया से वो वीडियो जो है तेजस्वी यादव का वो गायब हो गया, अररिया वाले ये स्टोरी भी गायब हो गई, कहीं मीडिया में कोई कुछ खबर नहीं आ रही है। तो ये एक डाइवर्जन था जो सक्सेसफुली तेजस्वी यादव ने चीजों को डाइवर्ट करने में, कि लोगों की नजर लोग अररिया के ऊपर और उनके ईंट से ईंट वाले बयान के ऊपर ना जाए, उसको वो सक्सेसफुली साइडलाइन करने में कामयाब हुए।
चलिए, इस तमाम जानकारी के लिए और सटीक विश्लेषण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
बिहार में इस वक्त शराब का बड़ा मुद्दा जरूर है, लेकिन ये भी ध्यान भटकाने की कोशिश है। अब इस पर आरजेडी नीतीश को जरूर घेर रही है, वहीं इस बीच बीजेपी इन दोनों की भिड़ंत पर खामोश है। बीजेपी की खामोशी बड़े तूफान का अंदेशा दे रही है। अब देखना होगा कि शराब पॉलिटिक्स में क्या नया मोड़ आता है। इसी के साथ इस खास शो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब जरूर करें।